दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो को विदानता लिमिटेड और टाटा स्टील के साथ में कुछ ऐसी कंपनी इसके शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिनोंने यहाँ पे बोनस, स्प्लेट और डिविडेंड अनौंस कर दिया है मैं हूँ आरुश आप लोग देख रहे हैं फेनो मीडिया बाया आरुश आईए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है All Cargo Logistics Limited लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एक कंपनी का जो शेयर है 0.4% के एक छोटे से पॉजिटिव नोट पे क्लोज हुआ और 60.83 रुपीस का जुब है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था अगर इस कंपनी के ओफिशल अनौस्मेंट की बात करें तो All Cargo Logistics ने जुब है डिविडेंट अनौस कर दिया है 1.10 रुपीस का आपको आपके हर एक शेयर पे एक रुपे 10 पैसे का डिविडेंट दिया जाएगा अक्चुल में डिविडेंट वैल्यू काफी जादा अच्छा है और इसको देने की X-Date, Record Date जो है 26th of October याने की 26 October की रखी गई है अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Diamond Power Infra Limited लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एक कंपनी का जो शेयर है हमें 0.5% से जादा की तेजी दिखाता देखने को मिला 1,849 रुपीज पे क्लोज हुआ अगर इस कंपनी के ओफिशल अनौस्मेंट की बात करें तो उससे पहले आप लोगों के साथ एक बड़ी अपडेट शेयर कर देता हूँ अगर आप लोग चाहें तो मेरा 100% फ्री वाला टेलीग्राम चैनल जरूर से जोइन कर सकते हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के उपर में स्टॉक्स पे बाइंग रेकमेंडेशन शेयर करूँगा शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटप और मैं मिट टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटप प्रोवाइट करता हूँ देखिए आप लोगों के लिए काफी जादा बेनेफिशल होगा इसकी गिरेंटी मैं खुद लेने को तैयार हूँ तो एक बारी चेक आउट जरूर से करिएगा डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा डायमेंट पावन इंफ्रा के ओफिशल अनौसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जोबे स्टॉक स्प्लेट अनौस कर दिया है वन इस्टू टैन के रेशियो से जिसका मदलब काफी सिंपल है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कनवर्ट हो जाएगा चाहिए फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो आपके सभी के सभी शेयर्स यहां पे 10 गुना हो जाएगे इस स्टॉक स्प्लेट को देने की एकस डेट रेकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है विकोज यह एकदम लेटेस्ट अनॉंसमेंट है तो अब लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा बाद में जैसी एकस डेट रेकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लगो को इंटी मेट कर दूँगा अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केस ओल्स इंडिया लिमेटेड लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे कंपनी का जो शेयर है और एक्जाक्ली फ्लाटी क्लोज हुआ 1028 रुपीस का क्लोजिंग प्राइस था इस कंपनी के ओफिशल अनाउस्मेंट की बात करें तो केस ओल्स इंडिया ने जो है डिविडेंट अनाउस कर दिया है 8 रुपीस का आपको आपके हर एक शेयर पे 8 रुपे का डिविडेंट दिया जाएगा डिविडेंट वैल्यू देखें तो इतना जादा कुछ खास तो है नहीं ठीक है अवरेज है बागी इसको देने की X date record date जो है 28th of October यानि की 28 October की रखी गई है अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Oberoi Reality Limited कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगबग हमें 0.5% की तेजी दिखाता देखने को मिला 1,930 रुपीज पे close हुआ अगर इस कंपनी के ओफिशल अनौंसमेंट की बात करें तो Oberoi Reality ने जो है डिविडेंट अनौंस कर दिया है आपको आपके हर एक शेयर पे 2 रुपे का डिविडेंट दिया जाएगा और इसको देने की X-Date Recorded जो है 4th of November यानि की 4 November की रखी गई है अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Wipro Limited Wipro का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 3.5% की तेज़ी दिखाता देखने को मिला 547 रुपीज पे अगर इस कंपनी के Official Announcement की बात करें तो Wipro ने जो बोनस अनौस कर दिया है 1 is to 1 के रेशियो से जिसका मदलब काफी सिंपल है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको 1 share as a bonus मिलेगा आपका जो 1 share है वो 2 shares में convert हो जाएगा या simply आप यह भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी shares है वो सभी के सभी यहाँ पे double हो जाएगे इस bonus को देने की X date, record date अभी upcoming में है इसके लिए आप लोगों को simply बता है चैनल को subscribe करना है बाद में जैसी X date, record date आएगी मैं आप लोगों को intimate कर दूँगा अगले share की बात करें तो company का नाम है Tata Steel Limited last trading session पे एक company का जो share है 2% की तेजी दिखाता देखने को मिला 155 rupees पे close हुआ Tata Steel के official update की बात करें तो एक काफी बड़ी और एक positive update निकल करके आ रही है basically यहाँ पे JM Financial करके एक काफी जाना माना brokerage firm है I'm pretty sure आप सभी ने JM Financial का नाम definitely सुना होगा even Indian stock market पे भी listed है तो इसी बात से अब अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया के अंदर में कितना ज़दा well-reputed है अब JM Financial ने जोबे Tata Steel के share के उपर में bullishness दिखाते हुए buying recommendation share करी है और जो target price दिया है 190 rupees का दिया है लगबग 155 rupees से लेके 190 rupees तक की एक जो rally है JM Financial expect करके चल रहा है Tata Steel के share के उपर में अब Tata Steel की as a company बात करें तो देखिए fundamentally, financially, definitely Tata Steel काफी strong company है all over देखा जाए company के अंदर कोई problem नहीं है जिस एक छोटी सी problem है last 3 साल से जोब है company का revenue almost हमें saturation point पे आता देखने को मिला है मतलब जादा कुछ बड़ा नहीं है थोड़ा बहुत flatty trade हो रहा है कही ना कहीं देखा जाए तो company का revenue कोई increase तो देखने को मिल नहीं रहा है यहाँ पर solution यही है company को sales जाद से जाद करनी होगी तभी company जो अपनी fair valuation पे आप आएगी actual में भी Tata Steel का share अपनी fair valuation पे नहीं है और यह जो 190 रुपे का target है यह target इतना भी छोटा नहीं है कि आने वाले कुछ दिनों में achieve हो at least आपको mid term तक का time लग जाएगा कुछ हफतों तक at least आपको wait करना होगा हो सकता है कुछ महीनों तक भी wait करना पड़े तभी Tata Steel का share जो है नहीं share में कोई problem है actual में अगर आप चाहें Tata Steel के share को आपकी watch list के अंदर में add कर सकते हैं और हाँ company के share पे आपकी नजर जरूर से बना के रखियेगा अब आज आते हैं बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले and last update की तो company का नाम है Vidanta Limited विदानता का जो share है last trading session पे लगबग हमें 2% की तेजी दिखाता देखने को मिला और 480 रुपीज पे close हुआ अब विदानता की तरफ से काफी बड़ी और एक काफी धमाकेदार positive update आ रहा है basically विदानता ने जोबे यहाँ पे announce कर रहा है कि यह लोग अपने राजस्थान के अंदर में 1,00,000 करोर रुपीज से जादा इन्वेस्ट करेंगे across different business verticals like including zinc and oil and gas कही ना कही अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए हिंदुस्तान zinc जो की एक विदानता ग्रुप की firm है यह यहाँ पे 30,000 करोर रुपीज इन्वेस्ट करेगा अपनी जिंग कपैसिटी को अल्मूस्ट डबल करने के लिए करंटली हिंदुस्तान जिंग की जो जिंग कपैसिटी है 1.2 मिलियन टन्स पर एनम की है 1.2 MTPA यानि की मिलियन टन्स पर एनम और इसको जो जो 30,000 करोर रुपीज अगर यह इन्वेस्ट कर देते हैं 2,000,000 टन्स पर एनम पे शिफ्ट कर देंगे तो 30,000 करोर विदानतर लिमेटेड यहां पर यूज करेगा जिससे हिंदुस्तान जिंग की जो जिंग कपैसिटी है वो हमें डबल होती नजर आएगी और साथी साथ में जो सिल्वर प्रोडक्शन है वो 800 टन्स से 2,000 टन्स पे आ जाएगा और इसके अलावा विदानतर जुबे वन मेट्रिक टन पर अनम का फर्टिलाइजर प्लांट भी ओपन करेगा इस प्लांट की कपैसिटी इतनी जादा है कि डेफिनेटली एक काफी बड़ा आप कह सकते हैं क्लाइंटेज केटर कर पाए और अलग से विदानतर लेमेटेड यहाँ पे 35,000 करोर रुपीज इन्वेस्ट करेगा और यह जो ऑगमेंट कपैसिटी में और यह जो ऑगमेंट कपैसिटी है 3,000 बैरल्स पर डे पे आ जाएगी इतनी जादा कपैसिटी डेफिनेटली काफी बड़ी क्लाइंटेज को केटर करने वाली है और यहाँ पे अगर आप हिसाब देखेंगे अप्रॉक्सिमेटली 65,000 करोर रुपीज का हिसाब बन जाता है फर्दर अगर हम चलें तो दीकिए विदानता ग्रुप की एक एक एंटेटी है सेरेंटी का यह भी विदानता ग्रुप की कंपनी है यह यहाँ पे रेन्यूइबल्स सेरेंटी का रेन्यूइबल्स है यह यहाँ पे 50,000 करोर रुपीज इन्वेस्ट करेगी 10,000 मेगा वाट रेन्यूइबल्स पावर कपैसिटी को जिनरेट करने के लिए इनकी अलग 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 प्रोजेक्ट्स होंगे टोटल सबको मिला लेंगे तो 10,000 मेगा वाट का रेन्यूइबल्स पावर कपैसिटी प्रोजेक्ट के तियार कर लेंगे और 50,000 करोर रुपीज यहाँ पे जा टोटल में एक लाग करोड से जादा का इन्वेस्मेंट वेदानता ग्रुप जोए अकेले राजिस्थान के अंदर में करेगा जो की डिफिनेटली ओल ओवर कंपनी के लिए काफी पॉजिटिव चीज है क्योंकि एक बार ही अगर ये इन्वेस्मेंट हो जाता है उसके बाद म वो सभी अपने अपने फुल पोटेंशल पे वर्क कर पाएंगी और एक्च्वल में कमपनी का रिवेन्यू, प्रॉफिट और ओल ओवर वैलिएशन भी काफी तेजी से बढ़ती नजर आएगी फाइनली कमपनी डेट क्लियर करने की वजाएब अपने बिजनस पे फोकस कर रही है और काफी शान्दर तरीके से कर रही है तो जरूर से विदानता के शेयर पे आपकी खास नजर रखियेगा क्योंगी ऐसे ही चलता रहा तो definitely valuations will spike up All over Vedanta काफी strong है जरूर से Vedanta Limited के share पे आपकी नजर बना के रखिएगा और हाँ आपके watch list के अंदर में add कर लीचेगा बाकी Vedanta Limited हो गया या इससे पहले cover किया Tata Steel हो गया इन दोनों के अलावा आपको जिस भी company के share को purchase करना हुआ ताकि यहापे आपको उसके announcement का benefit मिल पाए तो उस particular share को आपको उसकी X date से पहले पहले purchase कर लेना होगा इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं यही कुछ companies के shares थे जिनकी तरफ से बड़ी updates आ रही थी चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर तिल देन बाई